Welcome student, Rastogi online coaching classes में आपका स्वागत है। आज क्लास 10 के विज्ञान पेपर हल के बारे में अध्ययन करेंगे, जिसमें आज सेट पाँच के पेपर हल होगा। सेट पाँच हल होगा, जिसमें सेट पाँच में आज रसायन विज्ञान के सभी प्रश्नों को हल किया जाएगा। तो इसलिए इस वीडियो को आप लोग पूरा देखिए, जिससे आपको सेट पाँच पेपर आपको आसान हो जाए। तो यदि आप एक से लेकर के चार तक यदि आप सेट नहीं देखे होंगे तो प्लेलिस्ट में जाकर के उस वीडियो को आप देख सकते हैं। तो इसमें आज रसायन विज्ञान के सभी प्रश्नों को हल करके बताया जाएगा और इस रसायन विज्ञान में आपका खंड जो है आपका ख है, खंड ख का सभी प्रश्नों को हल करके आपको बताया जाएगा। इसलिए इस वीडियो को आप लोग पूरा देखिए, जिससे आपको ये पेपर क्या हो जाए, आसान हो जाए। तो पाँच का क क्वेश्चन खंड ख अब यहाँ से चालू होगा। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म प्रतिस्थापनी अभिक्रिया देता है? तो यहाँ चार ऑप्शन दिया गया है। पहला ऑप्शन है सोडियम क्लोराइड विलयन एवं कॉपर धातु। दूसरा जो दिया मैग्नीशियम क्लोराइड विलयन एवं एल्यूमिनियम धातु। तीसरा जो दिया फेरस सल्फेट विलयन एवं सिल्वर धातु। चौथा सिल्वर नाइट्रेट विलयन एवं कॉपर धातु। तो इसमें से बताना कौन सा युग्म जो है प्रतिस्थापनी अभिक्रिया देता है। तो प्रतिस्थापनी अभिक्रिया कौन देता है? तो इसमें बी ऑप्शन जो देख रहे हैं वह सही है कि मैग्नीशियम जो क्लोराइड विलयन एवं एल्यूमिनियम धातु जो है यह जो है प्रतिस्थापन अभिक्रिया देता है। अब अगला क्वेश्चन जानेंगे पाँच का ख। इसमें लिखा प्रोपेन का आणविक सूत्र C H C H three C three H आठ है। इसमें दस सहसंयोजक आबंध हैं, सात सहसंयोजक आबंध हैं, आठ सहसंयोजक आबंध हैं, नौ सहसंयोजक आबंध हैं। इनमें से आपका चार ऑप्शन दिया गया है, एक ऑप्शन सही है। तो इसमें जो हमारा है प्रोपेन का जो आणविक सूत्र होता है सी थ्री एच एट है, इसमें कितने आपका सहसंयोजक बंध होते हैं? तो दस सहसंयोजक आबंध होते हैं। तो लिख देंगे आप दस सहसंयोजक आबंध हैं। तो समझ में आ रहा होगा। अब अगला क्वेश्चन जानेंगे पाँच का ग। नीचे दी गई अभिक्रिया के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? अब यहाँ बताना कौन सा कथन इसमें असत्य है। पहला लिखा है सीसा अपचयित हो रहा है। दूसरा आपको दिया इसमें कार्बन डाइऑक्साइड उपचयित हो रही है। सी आपको दिया कार्बन उपचयित हो रही है। और डी देर आपका लेड ऑक्साइड अपचयित हो रहा है। इसमें आपको चार ऑप्शन में से फिर से अब यहाँ पर भी आपको ऑप्शन बनाया गया है कि पहला में आपको बताना ए बी सही है या ए सी सही है या ए बी सी आपका सही है या सभी सही है। इसमें से आपको बताना है तो इसमें जो ऑप्शन होगा पहला, पहला जो विकल्प ए जो है आप देख रहे हैं, पहला ए तथा बी जो है इसमें सही है। ए ए और इसमें क्या है आपका है, तो ए में क्या है, सीसा अपचयित हो रहा है, तो इसमें ए ऑप्शन जो है आपका सही हो जाएगा आपका। और ये लिखा गया आपका इसमें बी, बी कौन सी है, कार्बन डाइऑक्साइड उपचयित हो रही है, तो इसमें ऑप्शन जो है पहला सही है। अब अगला क्वेश्चन जानेंगे इसमें, निम्नलिखित यौगिकों को I U P S C नाम लिखिए। तो इसमें आपको क्या लिखा गया आपका, फॉर्मल्डिहाइड, और इसमें लिखा है एसिटिक अम्ल है। तो फॉर्मल फॉर्मल्डिहाइड का आपका I P S C पद्धति में नाम क्या है, तो फॉर्मल्डिहाइड का I P S C आपका I U P S C में नाम उसका हो जाएगा मेथेनल। क्या होगा, मेथनल होगा। और इसमें लिखेंगे आपका एसिटिक अम्ल का जो है, एसिटिक अम्ल का I U P S C नाम उसका हो जाएगा एथेनोइक अम्ल होगा। तो समझ में आ गया होगा। यह पाँच का ग क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा, क्योंकि इसमें असत्य पूछा जा रहा है, इसलिए असत्य वालों को जानकारी रखना है। इसमें सत्य नहीं इसमें पूछा जा रहा है, असत्य पूछा जा रहा है। इसमें सीसा अपचयित हो रहा है तो इसमें सीसा आपका अपचयित नहीं हो रहा है, और कार्बन डाइऑक्साइड जो हमारा क्या है उपचयित हो रही है, तो इसमें आपको नहीं हो रहा है, लेकिन इसमें बताना असत्य है, इसलिए आप ऑप्शन को ध्यान देना। इसमें पहला ऑप्शन जो है ए और एवं बी जो है इसमें ऑप्शन क्या है सही है। तो छः का क क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। I P S C पद्धति बताना था फॉर्मल्डिहाइड का, तो फॉर्मल्डिहाइड का I P S C पद्धति क्या होता है, तो मेथनॉल होता है, और एसिटिक अम्ल का क्या होता है, एथेनोइक अम्ल होता है। अब यहाँ छः का ख क्वेश्चन जानेंगे, पूरा साफ नहीं। छः का ख क्वेश्चन, आयनिक यौगिकों के दो गुणों का उदाहरण सहित लिखिए। आयनिक यौगिकों को दो गुणों का उदाहरण सहित आपको लिखना है कि आयनिक यौगिक का जो दो गुण क्या क्या है। तो पहला लिखेंगे, इनका जो गलनांक तथा क्वथनांक जो होता है उच्च होता है। आयनिक यौगिकों का जो गलनांक और क्वथनांक क्या होता है, उच्च होता है। दूसरा जो होता है ये जो है भंगुर होते हैं। तो आयनिक यौगिक का दो गुण समझ में आ गया होगा कि इनका गलनांक तथा क्वथनांक क्या होता है, उच्च होता है, और यह जो होते हैं क्या होते हैं, भंगुर होते हैं। अगला क्वेश्चन जानेंगे आपका छः का आपका ग। छः का ग क्वेश्चन है कि मेंडलीफ के आवर्त नियम और आधुनिक आवर्त नियम के अंतर को लिखिए। मेंडलीफ का जो आवर्त नियम है और आधुनिक आवर्त नियम, उन दोनों में अंतर क्या है। तो आपका दो कॉलम बना लेंगे, आपका मेंडलीफ का आवर्त नियम और मेंडलीफ का आपका आधुनिक आवर्त नियम जो है। इसमें आपको पहला जो होगा मेंडलीफ का आवर्त नियम में लिखेंगे, इस आवर्त सारणी में तत्वों के उनके परमाणु भारों के बढ़ते क्रम में रखा गया था। जो मेंडलीफ के आवर्त जो सारणी बना था, तो इसमें जो तत्वों के परमाणु जो परमाणु भारों के बढ़ते क्रम पे रखा गया था। तत्व के जो परमाणु भार होते हैं और या परमाणु आपको इसको द्रव्यमान भी बोला जा सकता है, तो परमाणु आपको द्रव्यमान के बढ़ते क्रम में रखा गया या परमाणु भारों के बढ़ते क्रम में रखा गया। और इसमें जो है आधुनिक आवर्त नियम था, इस आवर्त सारणी में पहला जो हो जाएगा यहाँ पर, इस आवर्त सारणी में तत्वों को उनके परमाणु क्रमांकों के बढ़ते क्रम में रखा गया था। यहाँ पे परमाणु क्रमांक पे और यहाँ पे परमाणु भार पे ध्यान देना है, परमाणु भार पे और यहाँ परमाणु क्रमांक पे बढ़ते क्रम में रखा गया था। अब मेंडलीफ के आवर्त नियम, इसमें आठ समूह होते हैं, याद रखेंगे मेंडलीफ का आवर्त जो नियम थे उसमें कितने समूह थे, तो आठ समूह थे और इसमें जो था आपका, इसमें जो अट्ठारह समूह थे, कितने समूह थे, अट्ठारह समूह होते हैं। आधुनिक आवर्त नियम में अट्ठारह समूह था, तो समझ में आ गया होगा। अब अगला क्वेश्चन जानेंगे सात का क। सात का क क्वेश्चन है, क्या होता है जब केवल रासायनिक समीकरण लिखिए, ठीक ना। आपको क्या होता है जब केवल रासायनिक समीकरण लिखना है। पहला जो है <clears throat> लेड नाइट्रेट को गर्म करते हैं, जब लेड नाइट्रेट को गर्म करते हैं तो क्या क्या बनता है, इसको रासायनिक समीकरण लिखना है। तो यहाँ पे उत्तर लिख लेंगे कि लेड नाइट्रेट को गर्म करते हैं तो लेड ऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड तथा ऑक्सीजन बनता है। ध्यान दीजिएगा यहाँ पर तीन केमिकल बन रहे हैं, यहाँ पे लेड ऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन बनता है। तो यहाँ पे जो सूत्र देख रहे हैं आपका P B N O three आपका जो टू है, यह लेड जो है नाइट्रेट है। जब इसको गर्म करेंगे तो यह पी बी ओ माने आपका हो जाएगा लेड ऑक्साइड बनेगा, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड बनेगा और ये क्लोरीन बनेगा। तो समझ में आ गया होगा। और ये इसे संतुलित करके रखा गया क्योंकि यहाँ पे पी बी के आगे दो है तो पी बी यहाँ दो है तो आपको पी बी के आगे भी दो हो गया। यहाँ ओ जो है यहाँ पे देखेंगे आपका, आपका चार, यहाँ देखें दो दूना चार तीन बारह यहाँ हो रहा है आपका, चार दूनी आठ आपका, चार दूनी आठ, आठ दो दस और ओ के आगे देखिए बारह, आपका बारह आपका वो एन कितना है तो आपका एन आपका चार होना चाहिए। तो दो दूना आपका यहाँ पे देखेंगे दो दूना चार है और यहाँ एन के आगे चार है तो आपको आपस में क्या है संतुलित भी है। अगला दूसरा जो इसमें है नाइट्रिक अम्ल जो है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ अपक्रिया करता है। जो नाइट्रिक अम्ल जब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ अपक्रिया करता है तो क्या बनता है, तो उत्तर हो जाएगा नाइट्रिक अम्ल जो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ अपक्रिया करता है तो कैल्शियम नाइट्रेट तथा जल बनता है। क्या बनता है, कैल्शियम नाइट्रेट तथा जल बनता है। यह जो सूत्र है एच एन ओ थ्री का, यह नाइट्रिक जो है आपका अम्ल का सूत्र है और यह जो है आपका कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है, इसे क्रिया किया है तो क्या बना है आपका कैल्शियम आपका नाइट्रेट बना है और जल बना है। तो समझ में आ गया होगा। अब अगला क्वेश्चन जानेंगे सात का ख, निम्नलिखित रासायनिक समीकरण को संतुलित कीजिए। जो समीकरण दिया गया है ये असंतुलित है, इसे संतुलित करना है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे लिखेंगे, यह आपका जो दिया है क्वेश्चन आपका M N O two plus H C L और ये दिया एरो करके M N C L two plus H two O plus C L two है। इस यह जो समीकरण दिया असंतुलित है, इसको पहले हमको संतुलित लिखेंगे, यहाँ संतुलित समीकरण लिख देंगे। और यहाँ सबसे पहले ये देखेंगे आपका कि यहाँ सी एल कितना है, तो यहाँ सी एल आपका दो है और यहाँ सी एल कितना है आपका दो है, तो दो और दो मिलेगा तो कितना हुआ चार हुआ। और यहाँ सी एल कितना है आपका है एक है, इसलिए यहाँ पे चार से गुणा कर दीजिए संतुलित हो जाएगा। तो यहाँ लिखेंगे आपका एम एन ओ टू उतर जाएगा प्लस चार या सी एल हो गया आपका, क्योंकि इधर हमारा दो और दो मिलके चार सी एल था तो अब यहाँ चार सी एल हो गया।
अब एच गिनेंगे कितना है तो एच के देखेंगे आपका एच यहाँ पे चार है और यहाँ पे आपका एच कितना था, आपका दो था, इसने दो से गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, दो एच टू हो गया। यहाँ ओ कितना है, दो, तो ओ का आगे देखिए आपका दो है, इसलिए आपका क्या हो गया, आपका संतुलित हो गया। तो यहाँ सी एल चार है तो आपको सी एल भी चार हो गया, एच कितना है चार है तो यहाँ भी आपका दो दूना चार आपका हो गया, तो संतुलित हो गया। अगला हमारा दूसरा जो दिया है F I plus H two O, फिर यहाँ लिखा है F I three O four plus H two. सबसे पहले यहाँ देखेंगे आपका यहाँ जो दिया गया है ओ कितना है, इसमें ओ कितना देखें तो ओ आपको चार है और यहाँ ओ को देखिए आपका ओ आपका एक ही है, तो कौन से गुणा इसमें कर देंगे चार से, तो जब चार से गुणा करेंगे तो हाइड्रोजन आपको हो जाएगा आठ, आपका हाइड्रोजन कितना होगा आठ। फिर लिखेंगे आपका, और एफ आई देखेंगे यहाँ पे तीन है, एफ आई तीन है और एफ आई यहाँ पे एक है, इसमें तीन से गुणा कर देंगे तीन एफ आई हो गया, प्लस चार से यहाँ गुणा करेंगे तो चार एच टू हो गया, मैंने आपको हाइड्रोजन अब आठ हो गया, ऑक्सीजन चार हो गया, ऑक्सीजन चार था और एफ आई तीन आपको मिल गया। अब हाइड्रोजन चार दूना आठ है, इसमें चार से यहाँ गुणा कर देंगे चार एच टू, दोनों पक्ष आपस में क्या हो गया बराबर हो गया, संतुलित हो गया। समझ में आ गया होगा सात का ख भी क्वेश्चन। अब अगला क्वेश्चन जानेंगे आठ, आठ का आपका क क्वेश्चन जानेंगे पहले। आठ का क क्वेश्चन दिया गया है, क्या होता है जब केवल रासायनिक समीकरण दीजिए। बहुत आसान आसान क्वेश्चन इसमें दिया गया है। क्या होता है जब केवल रासायनिक समीकरण लिखिए। पहला लिखा है एथनोइक अम्ल सोडियम कार्बोनेट के साथ अपक्रिया करता है। जब एथनोइक अम्ल जो सोडियम कार्बोनेट के साथ क्रिया करता है तो क्या बनता है, तो इसको हिंदी लिख देंगे आपका नोट में कि एथनोइक अम्ल जो होता है सोडियम कार्बोनेट के साथ अपक्रिया करता है तो सोडियम एसीटेट, कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल बनता है। क्या क्या बनता है, सोडियम एसीटेट, कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल बनता है। तो यह जो सूत्र है एथनोइक अम्ल का है C H three C double O H, इसको एसिटिक अम्ल भी कहा जाता है, याद रखेंगे एसिटिक अम्ल। और ये सोडियम कार्बोनेट है, इसके साथ जब क्रिया किया तो आपको सोडियम एसीटेट बना है, कार्बन डाइऑक्साइड बना है और जल बना है। तो समझ में आ गया होगा। अब अगला हमारा इसमें दूसरा जो है एथेनॉल को सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ गर्म करते हैं। तो एथेनॉल को जब सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ जब गर्म करते हैं तो क्या बनता है, तो एथेनॉल को सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ जब गर्म करते हैं तो एथिल हाइड्रोजन सल्फेट तथा जल बनता है। क्या बनता है, एथिल हाइड्रोजन सल्फेट तथा जल बनता है। यह जो एथेनॉल का सूत्र होता है C two H five O H ethanol है और यह सल्फ्यूरिक अम्ल है, सूत्र है। जब दोनों को गर्म मिला करके जब गर्म करेंगे तो यह जो बनेगा C two H five H S O four जो है, यह जो किसका सूत्र है, तो एथिल एल्को एथिल आपका हाइड्रोजन सल्फेट का सूत्र है और यह जो सूत्र आपका है जल का है। यह दोनों समीकरण क्या है, संतुलित है। आप लोग भी संतुलित करके चेक कर लीजिएगा संतुलित है कि नहीं है। अब अगला क्वेश्चन पुनः फिर से आ गया संतुलित करने वाला। अब आठ का ख, निम्नलिखित रासायनिक समीकरण को संतुलित कीजिए। अब यहाँ जो ग्लूकोज जो सूत्र दिया सी सिक्स एच बारह O six plus O two C O two plus H two plus ऊर्जा दिया गया।
इस यह जो समीकरण दिया गया असंतुलित है, तो पहले आपको यहाँ लिख देंगे संतुलित समीकरण। उसके बाद से आपका यहाँ पे सबसे पहले देखेंगे ऑक्सीजन यहाँ कितना है, इधर आपका दो है और यहाँ पे एक आपका तीन है, और यहाँ ऑक्सीजन गिनिए आपका कितना होगा, आपका छः दो आठ आपका है। अब आठ है तो आपको बराबर नहीं है। और यहाँ कार्बन गिनेंगे, ध्यान से देखेंगे कार्बन पर देखेंगे छः है यहाँ पर और कार्बन यहाँ का वो एक है, इसलिए यहाँ छः से गुणा कर देंगे। जब छः से गुणा करेंगे तो छः सी ओ टू हो गया, और जब छः सी ओ टू हो गया तो अब यहाँ पे ऑक्सीजन गिन लेंगे कितना हुआ, छः दूना बारह और छः ओ, ओ का आगे भी छः है तो बारह छः कितना हुआ अट्ठारह, और यहाँ छः से फिर गुणा कर लेंगे, यहाँ छः से गुणा करेंगे तो छः दूनी बारह, बारह छः अट्ठारह, ऑक्सीजन भी अट्ठारह हो गया और यहाँ पे कार्बन भी छः हो गया। और यहाँ हाइड्रोजन देखेंगे कितना, हाइड्रोजन छः दूनी बारह और एच के नीचे देखिए बारह है, तो दोनों पक्ष क्या है, संतुलित है। अब यहाँ दूसरा देखेंगे आपका N A plus C two H five O H है, arrow C H two C H two आपका O N A plus H two. अब यहाँ पे गिनेंगे आपका सी का वो है तो आपका दो है, तो सी आपका दो हो गया, फिर आपका सी यहाँ पे दो हो गया, आपका यहाँ सी दो बना। उसके बाद से आपका यहाँ पे पाँच गिनेंगे, आपका कितना है पाँच, तो यहाँ सी जो है आपका सबसे पहले यहाँ देखेंगे आपका सी एक है, यहाँ सी आपका दो था, आपका सी दो था, लेकिन यहाँ एन ए देखिए आपका एन ए यहाँ एक है, आपका एन ए आपका यहाँ एक है। हाइड्रोजन कितना है यहाँ पर, यहाँ पे दो है और हाइड्रोजन यहाँ पे पाँच एक छः है, तो हाइड्रोजन आपका छः है, तो छः है इसलिए आपका यहाँ पे आपका दो से यहाँ गुणा करेंगे तो दो दूना आपका चार और चार दो आपका छः, छः दो आपका आठ, टोटल आपका हाइड्रोजन कितना इधर है आठ है। और इधर आप हाइड्रोजन गिनेंगे कितना हो जाए, यहाँ दो से गुणा कर देंगे तो पाँच दूनी दस, दस और दो मिल करके बारह, आपका बारह इधर है। और यहाँ दो दूना चार, फिर यहाँ लिखेंगे दो दूना चार, फिर दो दूना चार चार आठ, आठ दो आठ दो दस। ध्यान देंगे ये जो क्वेश्चन है इस, इसको थोड़ा सा गलत उतर गया है, थोड़ा सा यहाँ ध्यान दीजिए कि टू नहीं दिया गया है क्वेश्चन में, आप भी मिलान कर लीजिएगा। यहाँ थ्री है तो यहाँ पर आपको थ्री हो जाएगा। अब यहाँ गिनेंगे आपका तीन दो पाँच दूनी दस, तीन दो पाँच दूनी दस और दो मिल करके कितना हुआ बारह, पाँच और एक छः, छः दूना बारह हो गया। और यहाँ एन ए के आगे आपका दो है इसलिए दो से गुणा कर लेंगे। यहाँ थोड़ा सा जो है हम क्वेश्चन उतारने में थोड़ा दिक्कत गलत हो गया था, यहाँ पे थ्री के जगह पे आप टू उतार दिए थे, इसलिए संतुलित नहीं हो पा रहा था। तो समझ में आ गया होगा कि आपका यहाँ तीन, आप ऐसे जोड़ लीजिए तीन दो पाँच, पाँच दूनी दस और दस दो बारह हो गया, पाँच एक छः, छः दूनी बारह हो गया। अगला क्वेश्चन जानेंगे अब आपका आठ का ग, हाइड्रोजनीकरण क्या है, इसके औद्योगिक उपयोग क्या है। हाइड्रोजनीकरण क्या तो लिखेंगे आपका असंतृप्त हाइड्रोकार्बन निकिल उत्प्रेरक के उपस्थित में हाइड्रोजन से क्रिया करके संतृप्त हाइड्रोकार्बन में परिवर्तित हो जाते हैं। इस प्रकार के क्रिया को हाइड्रोजनीकरण कहते हैं। यह जो है C H two C bond double bond आपका सी एच टू लिखा गया है, यह असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है और यह हाइड्रोजन के साथ जब क्रिया किए हैं निकिल के उपस्थित में तो यह संतृप्त हाइड्रोकार्बन में बदल गया है। तो इसी क्रिया को क्या कहते हैं? हाइड्रोजनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। और इसका उपयोग क्या होता है? तो हाइड्रोजनीकरण द्वारा जो वनस्पति तेल होते हैं, वनस्पति तेल से वनस्पति घी, वनस्पति तेल से वनस्पति घी बनता है। किसके उपयोग से वनस्पति तेल से वनस्पति घी बनता है? तो हाइड्रोजनीकरण के द्वारा वनस्पति तेल से वनस्पति घी बनता है। अब अगला क्वेश्चन जानेंगे। अब आठ का जो अब अठवां क्वेश्चन दिया गया है, अब आठ का अठवां क्वेश्चन में जो दिया गया लिखा है डिटर्जेंट का उपयोग का उदाहरण द्वारा लिखिए। तो डिटर्जेंट का जो उदाहरण आपको बताना है तो लिखेंगे, इसका उत्तर होगा अपमार्जक। अपमार्जक को ही डिटर्जेंट कहते हैं। तो अपमार्जक का प्रयोग कठोर जल के साथ किया जाता है। अपमार्जकों का प्रयोग किसके साथ किया जाता है? तो कठोर जल के साथ किया जाता है, क्योंकि यह एल्काइन बेंजीन सल्फोनेट से निर्मित होता है। यह किससे बना होता है? तो एल्काइन बेंजीन सल्फोनेट से निर्मित होता है। अपमार्जकों का उपयोग जो होता है घरों में बर्तनों एवं कपड़ों की सफाई के लिए किया जाता है। तो डिटर्जेंट जो पाउडर आते हैं जो कपड़ों को सफाई करने के लिए आता है, साबुन के तरह वो भी काम करता है, लेकिन वह पाउडर में रहता है। तो अपमार्जक का उपयोग जो घरों के बर्तनों में और कपड़ों के सफाई में इसका प्रयोग किया जाता है। अब अगला क्वेश्चन जानेंगे, सजातीय श्रेणी का उदाहरण लिखिए। तो सजातीय श्रेणी का उदाहरण द्वारा लिखिए। तो इसका उत्तर जो है यह क्वेश्चन देखिए, सजातीय श्रेणी हमको लग रहा है कि यह सभी सेटों में पूछा गया है सजातीय श्रेणी, क्योंकि इसके बैक वाला जो हमारा जो सेट बना था उसमें भी सजातीय श्रेणी पूछा गया था, इसलिए ये क्वेश्चन को बहुत आईएमपी मान लीजिए और इसे आप तैयार कर लीजिए, क्योंकि ये 2020 में आने की संभावना है। कार्बनिक यौगिकों के ऐसे श्रेणी, याद रखेंगे, कार्बनिक यौगिकों की ऐसे श्रेणी जिसमें दो निकटवर्ती सदस्यों के, दो निकटवर्ती जो सदस्य रहेंगे उनके अणुसूत्रों में सी एच टू का अंतर होता है। कितने का? सी एच टू का अंतर होता है। ऐसे ऐसे श्रेणी को हम क्या कहेंगे? सजातीय श्रेणी कहते हैं। जैसे आप कहें आप सी एच फोर तथा सी टू एच सिक्स में अंतर कितना है, तो सी टू एच सिक्स में अगर इसमें घटाते हैं तो सी दो में से एक कार्बन चला जाएगा तो एक कार्बन बचेगा, और छः हाइड्रोजन हाइड्रोजन में से चार हाइड्रोजन चला जाएगा तो दो हाइड्रोजन बचेगा। तो कितने का अंतर आ गया? तो सी एच टू का अंतर हो गया। अब अगला क्वेश्चन है, गौ लास्ट क्वेश्चन है, ये रसायन विज्ञान का पेपर का जो है हमारा पांचवा सेट का ये लास्ट प्रश्न है। तो कार्बन के चतुर्संयोजकता एवं श्रृंखला की प्रकृति को समझाइए। तो इसके बारे में जानकारी रखेंगे कि कार्बन के चतुर् जो हमारा श्रृंखला है और इसमें जो है चतुर्संयोजकता के प्रकृति को समझाइए। तो यहाँ पे ध्यान देंगे, आपका दिया गया है श्रृंखलन। यह कार्बन के जो श्रृंखलन होते हैं क्या होता है इसका लिखेंगे आपका, कार्बन परमाणुओं के बीच सहसंयोजी आबंध बनाकर लंबी श्रृंखला, शाखी श्रृंखला, वलय संरचना वाले यौगिकों का निर्माण करता है। कार्बन परमाणु एक दूसरे से एकल, द्विबंध तथा त्रिबंध आबंध द्वारा जुड़े होते हैं। जो कार्बन की श्रृंखला होते हैं, आपका एक श्रृंखला शाखी श्रृंखला भी बना सकता है, लंबी श्रृंखला बनता है, वलय श्रृंखला बनता है, उसमें एकल बंध भी हो सकता है, द्विबंध भी हो सकता है और त्रिबंध से जुड़े होते हैं उसी को क्या कहते हैं, श्रृंखलन कहते हैं। अब अगला इसमें दिया गया चतुर्संयोजकता। तो चतुर्संयोजकता क्या है, कार्बन परमाणुओं की संयोजकता आपका क्या है, चार है, जिसके कारण चार अन्य कार्बन आपका परमाणु एक संयोजी परमाणु सी आपका आपका संयोजी परमाणु आपका क्वेश्चन लिख देंगे आपका एच कामा सी आपका सी एल ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और सल्फर के साथ आबंध बना सकता है। चतुर्संयोजकता क्या होते हैं, तो कार्बन परमाणु की जो संयोजकता कितनी होती है, चार होती है, जिसके कारण चार अन्य कार्बन परमाणु एक संयोजी परमाणु जो होते हैं हाइड्रोजन और क्लोरीन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और सल्फर के साथ क्या कहते हैं, आपका आबंध बना सकता है, इसी को चतुर्संयोजकता कहते हैं। तो समझ में आ गया होगा, ये रसायन विज्ञान का संपूर्ण पेपर हल हो गया। यदि आपके पास पेपर होगा तो सभी क्वेश्चन को आप लोग भी मिलान कर लीजिए। यदि आपको समझ में नहीं आया होगा तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा कि हमें समझ में नहीं आया। तो अगला जो भाग बनेगा वो बायोलॉजी का बनेगा। बायोलॉजी के सभी प्रश्नों को आप लोग जरूर देखिएगा। ये पाँचवां सेट का बायोलॉजी पेपर बहुत ही आसान तरीकों से उसको बताया जाएगा, जिससे आपको पेपर क्या हो जाए, आसान हो जाए। तो कल हम मिलते हैं बायोलॉजी वाले आपके पेपर में और पेपर को सॉल्व किया जाएगा। तो तब तक के लिए नमस्कार।